आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्पेशल Economic जोन की बात करेंगे। सरकार ने ये बोला है कि भाई जो अनयूज्ड बिल्टअप एरिया है तीस हजार करोड़ को फ्री करो, और जो बेकार का लैंड है इनसाइड स्पेशल Economic जोन को फ्री करो, बाकी Economic एक्टिविटी जो है वो चलाई जाए। देखिए स्पेशल Economic जोन अभी बहुत उसने शानदार काम किया है। जो एक्सपोर्ट में परफॉर्मेंस है, इन्वेस्टमेंट है, एम्प्लॉयमेंट है, पिछले तीन सालों में कमाल हुआ है। स्पेशल Economic जोन होता क्या है? ये एक टेरिटरी होती है विद इन अ कंट्री जिसमें कोई टैक्स लगता ही नहीं है। इट्स एक्चुअली ड्यूटी फ्री, ठीक है। और यहाँ पे बिजनेस और कमर्शियल लॉज नहीं लगते हैं। क्यों? ताकि इन्वेस्टमेंट को एनकरेज किया जा सके, एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया जा सके। तो यही चीज है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कमाल का काम करता है। तो एसईजेड जो है, स्पेशल Economic जोन जो है, भारत के एक्सपोर्ट में इसने कमाल का काम किया भाई। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन 1965 कांडला गुजरात में स्टैब्लिश हुआ था, पहला एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग ईपीजेड इसमें होता है, ठीक है। और इन ईपीजेड का सिमिलर स्ट्रक्चर होता है जैसा एसईजेड होता है, सेम ईपीजेड एसईजेड सेम। तो सरकार ने स्पेशल Economic जोन दो हज़ार, 2000 में स्टैब्लिश करने शुरू किए फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के तहत, ताकि, ताकि ब्यूरोक्रेटिक चैलेंजेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर चैलेंजेस उनको खत्म किया जा सके। उसके बाद फिर 2005 में स्पेशल Economic जोन एक्ट पास हुआ और स्पेशल Economic जोन 2006 में ये रूल्स है, और 2006 से लेकर ऑपरेशनल है, ये चीज है। अभी 379 एसईजेड आर नोटिफाइड, ये नोटिफाइड एरिया है जिसमें से 265 ऑपरेशनल है। 64% जो एसईजेड है वो पाँच राज्यों में, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र, यानी कि सेंट्रल एंड साउथ इंडिया। और भारत के एक्सपोर्ट का 30% ये कंट्रीब्यूट करते हैं। 10 करोड़ स्क्वायर फीट इतना एरिया जो स्पेस है ये आइडियल पड़ा है, तो इसमें 250 और मतलब बहुत कुछ हो सकता है इसमें, यानी कि लगभग 30,000 करोड़ का एरिया आइडल है। ये बता चुका हूँ मैं आपको। तो ये आप देख सकते हैं। ऑब्जेक्टिव एसईजेड का क्या होता है? Economic एक्टिविटी, एक्सपोर्ट को बूस्ट करना, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी बढ़ाना, डोमेस्टिक एंड फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए यहाँ पे। एसईजेड को पहले स्टैब्लिश किया जाता है, फिर उसके बाद कमिटी रिव्यू करती है, फिर उसके बाद बोर्ड ऑफ अप्रूवल जो है वो आप देख सकते हैं फ्लो चार्ट। और ऑब्जेक्टिव मैंने आपको बताया, तो वही है, ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं, इसमें इसको बताने की जरूरत नहीं है। ये आप देख सकते हैं स्पेशल Economic जोन्स की अगर हम बात करते हैं, सबसे बड़ी बात है कि इसमें कोई भी ये ड्यूटी फ्री होता है, जो इंपोर्ट होते हैं ना, इसमें कोई पैसा वैसा नहीं लगता है, टैक्स नहीं लगता है इसमें। डोमेस्टिक जो प्रोक्योरमेंट होते हैं, जो डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट होता है गुड्स के का डेवलपमेंट के लिए, ऑपरेशन के लिए, मेंटेनेंस के लिए, उसमें कोई भी इंपोर्ट नहीं लगता, कोई भी ड्यूटी मतलब कुछ पैसा, कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो income tax, minimum alternate tax free होते हैं एसईजेड में। और एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग एसईजेड यूनिट्स की 500 मिलियन डॉलर तक है।
एक साल में, एक साल की बात हो रही है। उसके बाद सिंगल विंडो क्लियरेंस होता है, सेंट्रल और स्टेट लेवल अप्रूवल्स यहाँ पे नहीं चाहिए, एक ही विंडो क्लियर कर देगी जो भी आपका है। अभी भारत ने कमाल का परफॉर्म किया है, लगभग बाईस तेईस हजार करोड़, बाईस से तेईस हजार करोड़ के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 2006 तक थे, और 2020 में यू वोंट बिलीव साढ़े सात लाख करोड़ तक ये बढ़ गया है। इतना ज्यादा हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट जो है 2005-6 में 4000 करोड़ का था, वो अभी इकसठ मतलब छह लाख सत्रह सत्रह हजार करोड़ के करीब आ गया है अभी 2020-21 में। एम्प्लॉयमेंट जो है जहां 2005-6 में डेढ़ लाख तक था, वो अभी 24 लाख के करीब आ गया है। कमाल का काम किया है भाई, ड्रामेटिक ड्रामेटिकली इंक्रीज हुआ है ये शानदार तरीके से। चैलेंजेस भाई, अनयूटिलाइज्ड लैंड है, अभी भी एसईजेड में बहुत बड़ा लैंड है, बहुत सारे जमीन है जिसको हम ये बता चुका हूं मैं, मिनिमम अल्टरनेट और ये सारी चीजें नहीं लगती हैं, ठीक है। तो बहुत ज्यादा लैंड जो है वो ऐसे पड़ा हुआ है। फिर उसके बाद मल्टीपल मॉडल्स हैं एसईजेड के, जैसे कोस्टल इकोनॉमिक जोन है, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, फूड पार्क्स है, टेक्सटाइल पार्क्स हैं। इनको इंटीग्रेट करो ना, एक में लेके आओ, तभी तो मजा आएगी। आसियान कंट्री से जबरदस्त कंपटीशन, उन्होंने अपनी पॉलिसी बता दी है भाई कि हम भाई ग्लोबल प्लेयर्स को प्लेयर्स को अट्रैक्ट करेंगे एसईजेड बना के, तो भारत का सीधा कंपटीशन, जो इन्वेस्टमेंट यहां ना वहां चला जाएगा। तो भारत में स्पेशल इकोनॉमिक जोन इतने ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे, चाइना, कोरिया, सिंगापुर में बहुत सक्सेसफुल रहे हैं ये। तो भारत में एक्सपोर्ट के लिए नहीं है, टैक्स के लिए है। एसईजेड की भाई टैक्स बच जाएगा, टैक्स। तो वही है कि ज्यादातर शॉप्स यहीं पे खुली, लेकिन टैक्स बचाने के लिए एक्सपोर्ट किया ही नहीं, ये दिक्कत रही है। उसके बाद फिर ज्यादातर जो मैन्युफैक्चरिंग एसईजेड है भारत में, उन्होंने बहुत अच्छा काम नहीं किया है। रेस्ट ऑफ द इकोनॉमी के साथ ये लिंक कर नहीं पाए। Coastal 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 economic zone बहुत दूर थे, जिसकी वजह से ये अपने फुल पोटेंशियल को यूटिलाइज ही नहीं कर पाए। ये चीज है। सिंगल विंडो सिस्टम इनइफेक्टिव था, क्योंकि बहुत सारे राज्यों ने मना कर दिया ना, हमें नहीं करने वाले। ये चीज। इसका वे फॉरवर्ड यही है कि सबसे पहले हमको इन्वेस्टमेंट बढ़ाना पड़ेगा एसईजेड में, और जैसा कि कल्याणी, बाबा कल्याणी कमेटी ने एसईजेड के बारे में बोला था कि भाई सेक्टर स्पेसिफिक करो ये, ठीक है, तो कमाल का काम होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।